नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों आज की इस video का टॉपिक जो है दोस्तों वो है क्या ये जो पुराने सिक्के हैं, जो मुग़ल सिक्के हैं या जो ब्रिटिश इंडिया के सिक्के हैं, ये मिलते कहाँ से हैं दोस्तों। मैं जो video बनाता हूँ दोस्तों वो कमेंट के आधार पर बनाता हूँ। मेरे पास जिस टॉपिक से रिलेटेड ज़्यादा कमेंट आते हैं, अब मेरे पास कुछ कमेंट आए थे कि सर ये सिक्के मिलते कहाँ से हैं और क्या हमें भी ये सिक्के मिल सकते हैं कहीं से। तो मैं आपको बता दूं, ये सिक्के आप एग्जीबिशन से ख़रीद सकते हैं या जो कोइन कलेक्टर होते हैं वहाँ से भी आप ये सिक्के खरीद सकते हैं। लेकिन अगर बात करें इसके मिलने की स्रोत की, तो ये सिक्के कहाँ से मिलते हैं, तो अब आप ये सिक्का दोस्तों देख सकते हैं, ये है मुग़ल बादशाह जहांगीर का सिक्का। ये है दोस्तों गंधार मिंट का सिक्का। उस समय गंधार भारत का ही हिस्सा था, अफगानिस्तान अफगानिस्तान बाद में भारत से अलग हुआ था। तो ये जो सिक्का बना था दोस्तों, अफगानिस्तान में एक जगह है गंधार, तो ये उस मिंट में बना था सिक्का। थोड़ा रेयर माना जाता है ये। और मुग़ल बादशाह जहांगीर के जो सिक्के हैं उसके मुकाबले इस सिक्के की वैल्यू थोड़ी हाई है। अच्छी कंडीशन में ये आपको सिक्का दस हज़ार रुपये तक भी दिला सकता है। और जिस कंडीशन में मेरे पास अभी ये सिक्का है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको पच्चीस सौ रुपये से और चार हज़ार रुपये तक दिला सकता है गंधार मिंट का सिक्का जहांगीर का। अब ये सिक्के मिलते कहाँ से है दोस्तों, ये कुछ मेरे पास कमेंट आए थे कि सर ये सिक्के मिलते कहाँ से हैं, इतने पुराने सिक्के हैं, आप video में दिखा रहे हैं, ये मिलते कहाँ से हैं। तो मैं आपको बताऊं क्या पहले के ज़माने में क्या होता था, बैंक तो होते नहीं थे दोस्तों। तो उस समय दोस्तों लोग क्या करते थे, सिक्कों को दीवार में चुनवा देते थे या दीवार में छुपा देते थे, ज़मीन के अंदर लोग गाड़ देते थे सिक्के। तो जब बाद में वो दीवार टूटती थी या ज़मीन की खुदाई होती तो उस समय ऐसे सिक्के मिलते हैं दोस्तों। अब दूसरा स्रोत जो है इसका दोस्तों वो है नदियाँ। पुरानी परंपरा है कि नदी में सिक्के डालने की, चांदी के तांबे के सिक्के। तो जब नदी की सफाई होती है या जब नदी के बिल्कुल तल तक कोई जाता है तब ऐसे सिक्के मिलते हैं दोस्तों। और भी कुछ अलग-अलग तरह के स्रोत हैं इनके, जैसे पुराने ज़माने में क्या करते थे, मिट्टी के बर्तन ले लेते थे, उनमें ऐसे सिक्के रख देते थे, चाहे वो मुग़ल हो या ब्रिटिश इंडिया के सिक्के हो, और मिट्टी के बर्तन में सिक्के लेकर ज़मीन में गाड़ देते थे।
तो जब खुदाई होती थी तब वो इस तरह का कोई बर्तन मिलता था। अब काफ़ी लोग मुझे कमेंट में पूछते हैं कि सर इतना पुराना सिक्का आप बता रहे हो, 300-400 साल पुराना, लेकिन देखने में तो बिल्कुल नया जैसा लग रहा है, क्या जैसे अभी बना हो ये सिक्का। तो मैं आपको बता दूं कि आप अगर कोई मटका लेंगे मिट्टी का या कोई लोहे का या स्टील का, उसमें अभी जो सिक्के चल रहे हैं भारत में वो रख दो उसमें आप बहुत सारे, और उसको ज़मीन में गाड़ दो। 10 20 50 सात सौ सौ साल बाद, 50 साल बाद जब आप उसको देखेंगे तो सिक्के दोस्तों ख़राब थोड़ी होंगे वो, क्योंकि मटके में बंद है, आपने पैक करके रखे हैं, तो ना तो उसमें डस्ट जाएगी और ना वो ख़राब होंगे। तो एज इट इज़ जैसे आपने रखे थे वैसे ही आपको वो मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे ये सिक्के थोड़े से नए दिखते हैं। अब अगर आपको ऐसे सिक्के चाहिए तो दोस्तों आप एग्जीबिशन से खरीद सकते हैं या आप किसी कॉइन कलेक्टर से संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको ऐसे ब्रिटिश इंडिया के या ऐसे मुगल सिक्के अपने पास रखने का शौक है या आप पुराने सिक्कों में इंटरेस्टेड हैं तो। अब मैं आपको एक टॉपिक बताना चाहूँगा, आप वो गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। मध्य प्रदेश में एक शिप्रा नदी है और उस शिप्रा नदी में से एक व्यक्ति को एक सिक्का मिला दोस्तों। तो वो सिक्का उसने गोताखोर से मात्र पचास रुपए में दोस्तों खरीदा था, मात्र पचास रुपए में। अब वो सिक्को पुराने सिक्कों का शौकीन था वो जो व्यक्ति था। अब उसने वो सिक्का ले जाकर अपने घर पे रख दिया। उस टाइम बाद उसने वो अखबार पढ़ रहा था, अखबार में एक आर्टिकल आया, क्या दो सिक्के दुनिया में ऐसे हैं जो सिर्फ दो ही हैं, और एक तो ब्रिटेन में सिक्का है वो म्यूजियम में, और दूसरे सिक्के की तलाश है। तो उस व्यक्ति वो जो था वो अखबार लेकर जब अपने घर गया तो उसने अखबार से अपने सिक्के की फ़ोटो मैच करी, तो वो सिक्का दोस्तों वही निकला। आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, हिंदी में भी टाइप कर सकते हैं, क्या ujjain ki shipra nadi में मिला पचास लाख रुपए का कीमती सिक्का। वो पूरा आर्टिकल आया था, वो जो भी इंडिया के न्यूज़पेपर है उन सभी में लगभग वो आर्टिकल आया था। तो जब वो अखबार का जो आर्टिकल था उस व्यक्ति ने देखा और उनसे संपर्क करा, उसमें आर्टिकल में कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ था, क्या अगर किसी के पास ये सिक्का है तो आप हमसे संपर्क करो। तो जब उस व्यक्ति ने संपर्क किया तो ब्रिटेन से लोग आए कुछ वो सिक्का देखने, और उन्होंने वो पूरी तरह से वेरीफाई कर दिया कि वो सिक्का एकदम असली सिक्का है दोस्तों। उस सिक्के की दोस्तों जो कीमत लगाई गई थी वो थी पचास लाख रुपए। अभी मैं दिल्ली के एग्जीबिशन में गया था दोस्तों, तो वहाँ जो सिक्के थे दोस्तों पचास पचास लाख, ग्यारह ग्यारह लाख, इकतीस लाख रुपए ऐसे ऐसे उनकी बोली लग रही थी दोस्तों। जो वो एग्जीबिशन था दोस्तों वो था मरुधर आर्ट्स का, और उससे एक दिन पहले लगा था दोस्तों क्लासिकल नुमिस्मेटिक गैलरी का। तो ये दो एग्जीबिशन लगे थे वहाँ पर।
मैंने दोनों एग्जीबिशन अटेंड किए, ऑक्शन सॉरी, तो दोनों ऑक्शन जब मैंने अटेंड किए तो क्लासिकल नुमिस्मेटिक गैलरी और मरुधर आर्ट्स के जो ऑक्शन लगे थे उसमें जो कलेक्टर्स होते हैं वो बोली लगाते हैं सिक्के की। उससे पहले उनको अपना रजिस्ट्रेशन कराना होता है और उनको एक नंबर दिया जाता है, उस नंबर को लेकर वो खड़े होते हैं और उसके हिसाब से भी दोस्तों बोली लगाते हैं। उनको एक कैटलॉग मिल जाता है, अपने उस कैटलॉग में भी देख सकते हैं वो, और स्क्रीन पे भी वो जो सिक्का जो कैटलॉग में जो नंबर के हिसाब से चल रहा है सीरियल नंबर के, वही डिस्प्ले पे चलता है। तो वो अपने कैटलॉग में भी देखते रहते हैं और डिस्प्ले पे वो सिक्के आते रहते हैं। तो आज इस वीडियो को मैंने इसलिए बनाया कि आपको जो पुराने सिक्के के मिलने का कुछ स्रोत है वो पता चल सके कि पुराने सिक्के कैसे मिलते हैं और क्या वास्तव में इतने सिक्कों की कीमत होती है नहीं होती है। तो कुछ लोग जो फेक बोलते हैं, मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि कुछ लोग बोलते हैं फेक हैं, बेवकूफ़ बना रहे हैं। तो उन लोगों से मेरा दोस्तों यही कहना है कि किसी भी चीज़ को जब तक आप पूरी तरह से ना जान लो उसको आप फेक नहीं बोल सकते। अब फेक कौन लोग बोलते हैं जिनके पास पचास पैसे के सिक्के हैं, एक रुपए के हैं, गेंडे वाली चवन्नी है, और वो उनको लाखों रुपए में बेचना चाहते हैं दोस्तों। क्या मेरा ये गेंडे वाली चवन्नी या मेरा चवन पचास पैसे या एक रुपया पचास लाख, क्योंकि उन्होंने कुछ वीडियो देख ली है जिसमें वो बेवकूफ़ बना रहे हैं। क्या अभी बेचे, तुरंत बेचे, डायरेक्ट बायर को, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नंबर, पचास लाख, ग्यारह लाख मैं खरीद रहा हूँ, इस तरह की उन्होंने कुछ बेवकूफ़ बनाने वाली वीडियो देख ली है, ठीक है, जिसमें एक रुपए की फोटो लगा रखी है, डायरेक्ट बायर का नंबर, मैं खरीद रहा हूँ, अभी बेचे, तुरंत बेचे, इस तरह की वीडियो देख ली है। तो ये जो कुछ लोग हैं, ये जो असली रियल कॉइन कलेक्टर है, उनका भी काम खराब कर रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब ऐसे लोगों से आपको बचना है, क्या अभी बेचे, तुरंत बेचे, ग्यारह लाख रुपए, पचास लाख रुपए, ऐसे लोगों से बचना है। और सबसे पहले जो लोग इस कॉइन इंडस्ट्री को या ये जो एंटिक्स कॉइन नोट्स जो हैं ये इनको फ्रॉड बोलते हैं, उन लोगों से मेरा यही कहना है कि आप एक बार एग्जीबिशन ऑक्शन में जाइए और पूरा अच्छे से चीज़ों को समझिए और एग्जीबिशन ऑक्शन अच्छे से अटेंड कीजिए, तब आप आकर मुझे बताइएगा। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास सच में कोई रेयर कॉइन है या रेयर नोट है तो दोस्तों इस चीज़ की पूरी गारंटी है, वहाँ हंड्रेड परसेंट वो आपका सेल होगा। सौ परसेंट नहीं, दो सौ परसेंट मेरी गारंटी है वो आपका सेल होगा, क्योंकि वहाँ पर एग्जीबिशन या ऑक्शन में दुनिया भर के कलेक्टर आते हैं और रेयर चीज़ की उनको तलाश होती है, रेयर कॉइन्स की, रेयर नोट्स की, तो वो हाथों हाथ वहाँ पर बिक जाते हैं दोस्तों। तो अगर आपके पास भी कोई रेयर या रेयर नोट या रेयर सिक्का है कोई, तो नीचे आप मुझे कमेंट करके दोस्तों ज़रूर बताइएगा, क्योंकि रेयर वैरायटी में आपको लगभग सभी video में एक ना एक रेयर वैरायटी बताता रहता हूं दोस्तों, क्या कौन सी रेयर वैरायटी है, कौन सा रेयर नोट है जिसकी आपको अच्छी वैल्यू मिलेगी। तो नीचे आप मुझे कमेंट करके दोस्तों ज़रूर बताइएगा और इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको भी पुराने सिक्कों की जानकारी का शौक है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उस बेल नोटिफिकेशन को भी आप प्रेस कर देना ताकि आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो इस video को दोस्तों आज यहीं ख़त्म कर दे, video को शेयर कर दें अपने फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी, ताकि लोगों को पता चल सके कि पुराने सिक्कों की कीमत अब काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस video को दोस्तों आज यहीं ख़त्म करते हैं। इस video को दोस्तों देखने के लिए आपका धन्यवाद।